xmstudy में आप लोगों का फिर से स्वागत है। Bihar LRC क्लर्क अमीन और एएसओ का काउंसलिंग कल ही समाप्त हो गया था और कल से एक आप लोग को लेटर वायरल हो रही थी और वह लेटर जो है ना सत्य था, लेकिन वह जो है ना लेटर आप लोग को यहाँ पे स्पष्ट रूप से देखिए कि फाइलिंग डेट कब दिया गया, तेईस छः दो हज़ार तेईस। कहने का मतलब तेईस छः दो हज़ार तेईस को ही ये जो है ना आप लोग को केस फाइल किया गया था। और यह केस किसके लिए था, जो भी यूजीसी कैंडिडेट थे उन्होंने फाइल किए थे, क्योंकि उनका यूनिवर्सिटी यूजीसी से था और उसका यूनिवर्सिटी जो था ना एआईसीटी और एसबीटी से नहीं था, इसीलिए उन्होंने ये पिटीशन फाइल किए थे। यहाँ फाइलिंग नंबर भी देख सकते हैं बारह हज़ार छः सौ बहत्तर दो हज़ार तेईस है। और यहाँ पे स्पष्ट रूप से देख सकते हैं कि आपको रजिस्ट्रेशन डेट भी मिलेगा, रजिस्ट्रेशन नंबर दस हज़ार छः सौ एक दो हज़ार तेईस देखने को मिलेगा। और रजिस्ट्रेशन कब हुआ था देखिए सत्ताईस सात दो हज़ार तेईस को ये रजिस्टर हो गया था केस। आप, आप देखिए यहाँ पे आज ही इसका नोटिस जारी किया गया और उसमें क्या HIGH COURT की तरफ से आया फैसला भी HIGH COURT की तरफ से यहाँ दे दिया गया है। आप लोग इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिए जिससे आपको पूरी जानकारी। यहाँ पे स्पष्ट रूप से देखिए जो है ना आप लोग को जो है ना जस्टिस केस नंबर दस छः सौ एक दो हज़ार तेईस है, यहाँ देखिए यहाँ भी देख सकते हैं। और ये जो केस पिटीशन हुआ था HIGH COURT में, बिहार के HIGH COURT में हुआ था, वही दस छः सौ एक दो हज़ार तेईस है। और रजिस्ट्रेशन डेट देखिए सत्ताईस सात दो हज़ार तेईस में दिया गया है। ये आपको सी एन आर नंबर है और ये केस का स्टेटस क्या दिखाई दे रहा है। आप लोग यूजीसी जितना भी कैंडिडेट है आप लोग खुश हो जाइए कि आप लोग को यहाँ पे HIGH COURT की तरफ से अलाउ कर दिया गया है। अब जो बहुत से ऐसे बच्चे बोले थे कि जो इस केस के कारण क्या हो जाएगा कि जो पूरा कैंसिल ही हो जाएगा, जो भी वैकेंसी है वो वैकेंसी रद्द हो जाएगा, तो आप लोगों का गलतफहमी भी दूर हो गया। अब कुछ नहीं होने वाला है और अब बहुत ही जल्द फास्ट काम होने वाला है। अब याद रखिएगा क्योंकि केस भी समाप्त हो गया तो अब पूरे फास्ट से काम होगा और इसका फाइनल लिस्ट आप लोग को याद रखिएगा फरवरी के फर्स्ट से सेकेंड वीक में देखने को मिल जाएगा। यह स्पष्ट रूप से हंड्रेड परसेंट श्योर है कि फरवरी के फर्स्ट से सेकंड वीक में मिल जाए, क्योंकि जो भी केस था वो भी केस क्लोज कर दिया गया HIGH COURT की तरफ से, क्योंकि यूजीसी वाले को अलाउ कर दिया गया। ये लोग बोला था कि हम लोग को फॉर्म फिलअप कुछ नहीं होगा बाबू, फॉर्म फिलअप करने से नहीं होगा। अगर आप जो भी बच्चे फॉर्म फिलअप किए वहाँ तो बीसीसी ऐसा तो नहीं बोला था कि यूजीसी वाले जो फॉर्म फिलअप नहीं कर सकते हैं, तो आप लोगों को कहने या उछलने से कुछ नहीं होने वाला है। यूजीसी वाले स्टूडेंट बोले हैं कि मैं इस पद को रद्द कर दिया जाएगा, गलत फहमी में जी रहे हैं, ये वैकेंसी कभी रद्द नहीं होगी, जो भी यूजीसी कैंडिडेट ऐसा बोल रहे हैं, क्योंकि HIGH COURT का भी यहाँ फैसला आ गया है। क्योंकि आप लोग का गलती है ना कि आप फॉर्म फिलअप नहीं किए, यहाँ पे तो नहीं लिखा गया था, किसी भी एडवर्टाइजमेंट में तो नहीं लिखा गया था यूजीसी वाले वहाँ पे अलाउ नहीं हो सकते हैं। वहाँ पे तो ये था कि एआईसीटी और एसबीटी अलाउ है, यहाँ पे तो नहीं लिखा था कि वहाँ पे स्पष्ट रूप से अगर लिखा रहता है यूजीसी वाले अलाउ नहीं है तब आप लोग का केस वैलिड होता और आप लोग को फिर से फॉर्म फिलअप करने देता। बट आप लोग में ऐसा भी एडवर्टाइजमेंट में कहीं भी जो भी अमीन का एडवर्टाइजमेंट आया हुआ है Bihar LRC अमीन का, वहाँ कहीं भी नहीं लिखा गया है कि यूजीसी वाले अलाउ नहीं है। हर कोई अलाउ है, हर कोई फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। बट ये, ये था लिखा हुआ कि आपका कॉलेज जो है ना एआईसीटी और एसबीटी से अप्रूव होना चाहिए, लेकिन आपका नहीं भी था तब पर भी आपको फॉर्म फिलअप करना चाहिए था। वो गलती आपकी है ना कोई बोर्ड की है कि आपको फॉर्म फिलअप करने नहीं दिया गया। वहाँ पे आप अगर फॉर्म फिलअप भी करते तो कोई प्रॉब्लम नहीं होता। बहुत से ऐसे कैंडिडेट है जो यूजीसी है, यूजीसी यूनिवर्सिटी से डिप्लोमा डिग्री लिए हैं, उन्होंने फॉर्म फिलअप भी किया था उन लोगों ने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी करा और वहाँ पे जब स्टार्टिंग में पेंडिंग किया गया था तो बाद में उसको पेंडिंग हटा दिया गया। तो और स्पष्ट रूप से आज देखिए, यहाँ देखिए करा फर्स्ट हियरिंग जो हुआ था एक आठ दो हज़ार तेईस को फर्स्ट हियरिंग हुआ था और डिसीजन डेट देखिए आज का यहाँ पे देखिए डिसीजन आ गया है। HIGH COURT की तरफ से यहाँ पे डिसीजन देखने को मिल रहा है कि तेईस जनवरी 2024 को यहाँ पे देखिए केस स्टेटस भी केस डिस्पोज हो चुका है। कहने के बाद केस जो है ना आप लोगों को समाप्त हो गया है और यहाँ पे देखिए कंटेस्ट जो है ना अलाउ कर दिया है। कहने का मतलब यूजीसी वाले जो भी यूजीसी कैंडिडेट है उनको अलाउ कर दिया गया है। यूजीसी कैंडिडेट को यहाँ पे HIGH COURT की तरफ से अलाउ कर दिया गया है और यहाँ पे स्पष्ट रूप से देखिए लिख लिख दिया गया तो कोई दिक्कत नहीं। सिंगल बेंच की थी यहाँ पे बैठक और वहाँ पे यूसी यूजीसी कैंडिडेट वाले को अलाउ कर दिया गया। तो अब यहाँ पे जो भी Bihar LRC रिक्रूटमेंट में जो भी केस था वो केस समाप्त हो चुका है। अब अब आप लोग को घबराने का कोई ज़रूरत नहीं है। आप लोग जितना भी डॉक्यूमेंट यहाँ पे DV में कराए थे सब डॉक्यूमेंट को अच्छे से रख लीजिए, क्योंकि आपको जो है ना ये डॉक्यूमेंट फिर से आपको जित जो भी डिस्ट्रिक्ट में आपको अलॉटमेंट होगा उस डिस्ट्रिक्ट में दिखाने को फिर से मिलेगा, क्योंकि वहाँ पे फिर से आपको दिखाना पड़ेगा। इसलिए जितना भी स्टूडेंट है, कैंडिडेट है, आप लोग क्या कीजिएगा, आराम से अपना डॉक्यूमेंट जितना है रख लीजिएगा आराम से, और क्योंकि वो जब भी आपको डिस्ट्रिक्ट अलॉटमेंट होगा वहाँ पर आप लोग को देखने को मिलेगा। तो जितना भी भ्रम था सब भ्रमित यहाँ पर ख़त्म हो चुका है, क्योंकि HIGH COURT का यहाँ पे Order भी आ गया और यूजीसी कैंडिडेट को अलाउ भी कर दिया गया है। तो सबसे अच्छी बात है और सबसे खुशखबरी की है उन स्टूडेंट के लिए जिनको लग रहा था कि केस होने के कारण हो सकता है कि डिले हो जाए, हो सकता है कि ये जो है ना वैकेंसी रद्द हो जाए, तो ये कुछ भी रद्द नहीं होने वाला है। आराम से आप लोग चिंता छोड़ दीजिए और आप लोग का जो है ना फरवरी के फर्स्ट सेकेंड वीक में आप लोगों का फाइनल लिस्ट भी जारी कर देगा, उसके साथ साथ डिस्ट्रिक्ट अलॉटमेंट भी कर दिया जाएगा। क्योंकि बहुत से ऐसे यूट्यूबर होंगे जो उन्होंने फर्जी फैलाए हैं कि हो सकता है कि आप लोग का रद्द कर दिया जाए, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। जो भी है सबसे आप लोग को सटीक जानकारी xmstudy के माध्यम से हमेशा मिलते रहेगा, क्योंकि यहाँ पे बहुत से स्टूडेंट मेरे मेरा स्टूडेंट है अप्रोक्स पाँच सौ सात सौ स्टूडेंट मेरा स्टूडेंट क्वालिफाई किया, तो हम उसके लिए गलत वीडियो नहीं बना सकता हूँ। मैं चाहता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा जेन्युइन वीडियो बनाए जिससे ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आप लोग को मिले। चलिए thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप लोग को जो है ना इसके नेक्स्ट वीडियो जो भी आएगा अब एनालिसिस मिलेगा।